In this section we will discuss about the structure of stomata. Okay, तो जैसा कि आपकी जो मोबाइल स्क्रीन है उस पर आप देख सकते हैं कि एक Stomata की स्ट्रक्चर दे रखी है। ओके, तो ये जो Stomata की स्ट्रक्चर है इसको जब एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो इसका जब डायग्राम बनाने को आता है तो सबसे सिंपल तरीका है डायग्राम को बनाने का। ओके, क्योंकि एनसीईआरटी में जो डायग्राम दे रखा है उसमें एक तो लेस लेबलिंग है और वहाँ पे एग्जैक्टली हम इन स्ट्रक्चर्स को देख नहीं पाते हैं। तो दैट्स वाई आपको ध्यान रखना है कि इस डायग्राम का आप इस्तेमाल कर सकते हैं एग्जाम में। ओके, तो सबसे पहले ध्यान रखना है कि जब हम कोई भी डायग्राम बनाते हैं बच्चों तो उसको लेबल करना बहुत ज़रूरी है। ओके, तो अगर जो हम देखें तो यहाँ पर आपको सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि पहली बात तो डायग्राम आप ध्यान से देख सकते हैं कि हर डायग्राम को सिस्टमेटिकली जब हम बनाते हैं किसी भी डायग्राम को तो उसमें हमें लेबलिंग का ध्यान रखना होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टोटल चार लेबलिंग्स हैं। ओके, इन फोर लेबलिंग्स का हम यूज़ करेंगे और आप देख सकते हैं कि इसमें हर पार्ट को इंडिविजुअली बहुत क्लियरली रिप्रेजेंट किया गया है। तो जैसा कि जब हम स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे, ओके, तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर एक शब्द लिखा है Stomata. ओके, तो Stomata जो है that is a plural form. Okay, तो वहाँ पर अब सबसे पहले अगर जो देखें तो हम यहाँ पर ये जो Stomata वाला पार्ट है इसमें आप ध्यान रखिएगा कि इसे Stoma भी कहते हैं। Okay, stoma represent singular form. Okay, तो ये एग्जाम में इस नाम से भी आ सकता है, draw the diagram of stoma. तो stoma represent singular form, as you can see stoma means hole. तो याद रखना है कि जो होल है या वी कैन से जो pore है इसको हम Stoma कहते हैं। ठीक है, तो सिंगुलर फॉर्म जो होती है Stomata की उसको हम क्या कहते हैं, Stoma कहते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है कि Stoma और Stomata में क्या डिफरेंस होता है। अब हम ये जो स्ट्रक्चर है that is stoma, represent stoma, क्योंकि सिंगुलर है तो इसलिए हम यहाँ पर ये लिख सकते हैं कि स्ट्रक्चर ऑफ Stoma. ठीक है, तो ध्यान रखिएगा जब हम Stoma की स्ट्रक्चर देखते हैं तो उसमें सबसे पहला पार्ट आता है epidermal cell. As you know that is the outermost layer of plant. Okay, तो लीफ की या प्लांट के किसी भी पार्ट की जो आउटर मोस्ट लेयर होती है उसे हम कहते हैं epidermal layer, that is made up of epidermal cell. तो एज यू कैन सी कि जो एपिडर्मल सेल्स हैं ये इसकी सराउंडिंग में है। फिर जब हम Guard cells देखते हैं, ठीक है, दे यू कैन सी कि ये बीन शेप स्ट्रक्चर है। तो Guard cells और एपिडर्मल सेल्स के बीच में जो विक्सिनिटी है, जो स्पेस है, उस स्पेस में भी एक सेल होती है जिसे कहते हैं सब्सिडरी सेल। ओके, तो सब्सिडरी सेल की जो एग्जैक्ट लोकेशन है वो है lie between epidermal cell and guard cells. ठीक है, तो जो स्पेस अवेलेबल है between epidermal cells and guard cells, उसके बीच में जो सेल आपको दिखेगी दैट इज सब्सिडरी सेल। इसके दो फंक्शन आपको ध्यान रखने हैं। पहला, ये Guard cells के फंक्शन को रेगुलेट करता है, और दूसरा आपको ध्यान रखना है कि जो शेप है Guard cells की वो कैसी होगी वो भी डिसाइड करती है कौन, सब्सिडरी सेल। तो these two function perform by subsidiary cell. Okay, second ठीक है। तो there are three types of cell you can see in the structure of stoma, ठीक है, epidermal, subsidiary and guard cells. फिर Guard cells के बीच में आप देख सकते हैं कि जो ओपनिंग आपको दिख रही है that is the most important opening, ठीक है, जिसे हम कहते हैं Stomatal pore. आपको ध्यान रखना है ये जो Stomatal pore होता है यही वो एक्चुअल साइट है जहाँ से, अ, जो carbon dioxide है वो एंटर करती है और वाटर और oxygen का जो लॉस होता है प्लांट से, ठीक है, या वाटर और oxygen जो रिलीज़ करते हैं इनटू एटमॉस्फेयर, ठीक है, प्लांट, वो इसी पार्ट से करते हैं, इसको हम कहते हैं Stomatal pore. तो Stomatal pore अगर जो हम देखें तो ये अभी आपको विजुलाइज हो रहा है, दिख रहा है, that's why इसको हम कहेंगे ओपन Stomata या we can say open stoma, ठीक है। लेकिन अगर जो ये, अ, pore नहीं होता, ठीक है, अगर जो हम देखें तो यहाँ पर ये जो Stomatal pore है अगर जो क्लोज होता, बंद होता, ठीक है, अपेयर नहीं होता, तो हम इसको क्या कहते हैं, क्लोज Stoma, ओके, क्या कहते हैं, close stoma. As you can see कि आपके मोबाइल स्क्रीन पे एक माइक्रोस्कोपिक व्यू आप देख सकते हैं, तो उसमें आप देख सकते हैं कि जो Stomatal pore है वो कितना क्लियर विजिबल हो रहा है, ठीक है, और इसकी जो विजिबिलिटी है, ठीक है, इसको हम विजुलाइज कर पा रहे हैं because of guard cells, ठीक है, क्योंकि Guard cells यहाँ पर क्या है इस टाइम ओपन है। तो इसको हम नेक्स्ट सेक्शन में डिस्कस करेंगे Guard cells कैसे ओपन और क्लोज होती हैं, बट आपको ध्यान रखना है कि जो स्ट्रक्चर है अगर जो पेपर में आप उसे ड्रॉ करेंगे तो इसी पैटर्न से आपको उसको ड्रॉ करना है। आपको लेबलिंग का बहुत ध्यान रखना है, जो अपने एरो हैं आप जैसे यहाँ पे देख सकते हैं कि Epidermal cells को रिप्रेजेंट कर रहा है ये वाला एरो, और ये सब्सिडरी सेल को रिप्रेजेंट कर रहा है, और ये वाला एरो Guard cells को रिप्रेजेंट कर रहा है, and this arrow represent stomatal pore. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अगर जो ओपन स्ट्रक्चर, ठीक है, Stoma की अगर जो आपसे ड्रॉ करवाता है तो ये आप डायग्राम यूज़ कर सकते हैं, okay.
And now we will discuss about the function of guard cells. Okay, तो सबसे पहले जो Guard cells का फंक्शन है, एज you know कि it regulate the opening of stomatal pore. Okay, तो आप देख सकते हैं कि आप इसके मोबाइल स्क्रीन में अगर जो हम देखें दो डायग्राम मेंशन किए गए हैं, जिसमें अगर जब हम देखें तो दोनों डायग्राम में ये मेंशन किया गया है कि जो Stomata है वो कब ओपन हो रहा है और कब क्लोज हो रहा है। ओके, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि जो डायग्राम ए है उसमें जो रेगुलेशन है Stomata ओपनिंग और क्लोजिंग का, that is regulated by cellulose microfibrils. Okay, तो cellulose microfibrils जो होते हैं these are the, uh, filaments that is present in guard cells. As you can see कि अगर जो हम देखें तो जो Guard cells की जो सेल वॉल्स हैं उनके अंदर आप ये जो लाइंस देख रहे हैं, these lines are microfibrils made up of cellulose. Okay, तो आप देख सकते हैं कि इनकी जो अरेंजमेंट है that also involve in the closing and opening of stomata. As you can see कि जब Stomata ओपन होता है तो जो Guard cells की जो cellulose Microfibrills हैं वो रेडियली ओरिएंटेड हैं, एज यू कैन सी। लेकिन जब Stomata क्लोज होता है तो आप देख सकते हैं कि जो cellulose Microfibrills हैं अब ये लीनियरली अरेंज है। ओके, लीनियरली अरेंज है, यहाँ पर अब ये रेडियली अरेंज नहीं है। ओके, जिसकी वजह से जो Guard cells हैं वो सिलेंड्रिकल शेप ले रही हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बीन शेप थी, ठीक है, जब Stomata ओपन था, ठीक है, because of radially oriented microfibrils. पर जब Microfibrills लीनियरली अरेंज हो जाते हैं तो एज यू कैन सी कि they become cylindrical in shape and stomata now close. Okay, तो याद रखना है कि changes in guard cell shapes, okay, as a result stomatal open and close. ठीक है, तो जब हम उसको सरफेस व्यू देखते हैं तो उसमें आप देख सकते हैं कि cellulose Microfibrills किस तरह से, ठीक है, रेगुलेट करते हैं opening and closing of stomata. ठीक है, तो एक जरिया ये होता है एंड सेकंड जो जरिया है उसमें आप देख सकते हैं कि उसमें potassium का मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल है। ओके, जो potassium होता है आपको ध्यान रखना है कि वो आयन होता है जो Stomata की क्लोजिंग और ओपनिंग में हेल्प करता है। अब यहाँ पर आप वाटर का भी रोल देख सकते हैं, लेकिन वाटर जो एंडोस्मोसिस कर रहा है डैट मीन्स वो सब्सिडरी सेल्स से जो Guard cells में मूवमेंट कर रहा है, ठीक है, वो इसकी प्रेजेंस में करता है। तो potassium वो आयन है जो वाटर की मूवमेंट को रेगुलेट करता है inside and outside of guard cells. Okay, तो फर्स्ट जो डायग्राम है उसमें आप देख सकते हैं कि जो वाटर है वो एंडोऑस्मोसिस शो कर रहा है, डैट मीन्स वो सब्सिडरी सेल से, ठीक है, मूव करता हुआ Guard cells में एंटर हो रहा है। And as you can see कि जो Guard cells हैं उनके जो वैक्यूल्स हैं उनमें आप वाटर देख सकते हैं और जो सेल है, ठीक है, Guard सेल है वो स्वेलअप हो गई है। ओके, तो जिसकी वजह से जो इनर सेल वॉल है, जो थिक सेल वॉल है, ठीक है, वो आप देख सकते हैं कि फुल्ली, ठीक है, स्वेलअप हो गई है। ओके, और जिसकी वजह से जब Guard सेल स्वेलअप होते हैं तो एज यू कैन सी कि Stomatal pore आप विजुअलाइज कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन जब एक्सोस्मोसिस होता है, ओके, तो एक्सोस्मोसिस होने के बाद जो again as you can see कि जो Guard cells हैं उनकी जो शेप है वो flaccid हो गई है। ठीक है, flaccid होने के आ, मतलब है कि अगर जो हम देखें नाउ वाटर जो है वो पूरी तरह से बाहर जा चुका है, डेट मीन सब्सिडरी में एंटर कर चुका है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक्सोस्मोसिस हो रहा है, जिसकी वजह से Guard cells flaccid हो जाते हैं और Stoma क्या हो जाता है, क्लोज हो जाता है। जबकि जब वाटर एंडोस्मोसिस करता है तो एज यू कैन सी कि Guard सेल जो होती है वो टर्जिड हो जाती हैं, जिसकी वजह से जो Stoma है वो ओपन हो जाता है। और इसकी जो ओपनिंग और क्लोजिंग है उसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है potassium. ओके, ये कैसे करता है इसको हम, अ, नेक्स्ट सेक्शन में ओके, अ, डिस्कस करेंगे डिटेल में। So I hope you will understand about, uh, opening and closing of stomata by the in the presence of cellulose microfibrils and potassium ion. And now we will discuss how potassium ions help in closing of stomata. अगर जो हम देखें तो Stomata क्लोज और जब ओपन होता है तो उसमें potassium का मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल है। तो उसको समझने के लिए सबसे पहले फॉर एग्जांपल अगर जो हम क्लोजिंग की बात करें तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि potassium ion जब मूव करता है सेल्स से बाहर, तो जैसे फॉर एग्जांपल ये Guard सेल्स हैं, ओके, तो जब Guard सेल्स से, अ, potassium ion okay move out बाहर निकलता है, ठीक है, डेट मीन्स वो सब्सिडरी सेल में जब मूव करेगा तो आपको ध्यान रखना है कि इस दौरान जो वाटर होता है वो एक्सोस्मोसिस शो करता है। डेट मीन्स वाटर मॉलिक्यूल्स भी, अ, आप देख सकते हैं कि Guard सेल से बाहर जा रहा है, ठीक है, इनटू सब्सिडरी सेल। तो यहाँ पर जो potassium ions होते हैं वो वाटर को होल्ड करते हैं, ठीक है। अगर जो potassium ions की मूवमेंट, अ, इनसाइड या टुवर्ड्स Guard सेल्स हो रही है तो जो वाटर है वो भी सब्सिडरी सेल से किस में जाएगा, Guard सेल्स में जाएगा। तो जैसा कि यहाँ पर दिखा है कि जो potassium ion है जब वो move out of the cell that mean guard cell से बाहर आ जाते हैं तो इससे Stomatal pore जो होता है वो क्लोज हो जाता है, बिकॉज यहाँ पर वाटर भी क्या कर रहा है, एक्सोस्मोसिस शो कर रहा है। तो then the shape of the guard cells become cylindrical, जिसकी वजह से जो Stomatal pore है वो क्लोज हो जाता है। लेकिन अगर जो हम देखें तो इसके और भी रीजंस होते हैं, और ऐसा कब होता है जब, अ, लाइट एब्सेंट हो या वी कैन से photosynthesis का जो रेट है वो क्या है, लो हो। तो ऐसी कंडीशन में जो Stomatal pore हो जाता है वो क्लोज हो जाता है। And vice versa that represent कि जब potassium, ठीक है, अ, मूव करेगा into the guard cell, then again जो वाटर है वो शो करेगा क्या, एंडोस्मोसिस। एज ए रिजल्ट जो Guard सेल्स हैं become swell up and stomatal pore become visualize. Okay, तो Stomatal pore जो है वो ओपन हो जाता है, और ये जब होता है जब लाइट प्रेजेंट हो एंड फोटोसिंथेटिक रेट्स क्या हो, हाई हो, तो ऐसी कंडीशन में जो है वो Stomatal जो pore होता है वो ओपन हो जाता है। तो इस तरीके से अगर जो हम देखें तो potassium का मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल होता है कि इसमें closing and opening of stomata. Okay.
Now what are the functions of stomata? तो यहाँ पे मैं थ्री फंक्शंस आपको रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, ओके, और ये तीनों फंक्शन आपको ध्यान रखने हैं और board exam point of view से इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो पहला फंक्शन क्या है, एक्सचेंज, uh, ऑफ गैसेस, ओके। तो अगर जो हम देखें तो Stomata है वो, दैट मीन्स जो leaves में pores होते हैं, ओके, Stomata होते हैं, वो क्या करते हैं, गैस के एक्सचेंज में हेल्प करते हैं, जैसे कि आप मोबाइल स्क्रीन पे देख सकते हैं, ओके। तो जो, अ, एक्सचेंज ऑफ गैसेज है उसमें ये हेल्प करता है। इसके साथ साथ आपको ध्यान रखना है कि जो नेक्स्ट पॉइंट है eradicating excess water from the leaves, that mean transpiration, okay. तो ट्रांसपीरेशन जो है आपको ध्यान रखना है कि जब वाटर का लॉस होता है in the form of water vapour, ये भी by the help of stomata होता है, और दिस प्रोसेस हेल्प, हाँ, तो आपको ध्यान रखना है कि जो प्रोसेस है ये हेल्प करता है कि इसमें, अ, मूवमेंट ऑफ वाटर, ओके। तो वाटर की जो मूवमेंट है थ्रू जाइलम, उसमें ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो ट्रांसपीरेशन का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसमें जो एक्सेस वाटर है जब तक वो रिमूव नहीं होगा, ठीक है, अ, एरियल पार्ट से, ठीक है, एरियल पार्ट से, जैसे कि आप देख सकते हैं कि एरियल पार्ट से जो वाटर है वो रिमूव हो रहा है, अ, by the help of stomata. तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जब एरियल पार्ट से वाटर रिमूव होगा तो जो वाटर का अमाउंट है वो अपर पार्ट में कम हो जाता है, ठीक है, और लोअर पार्ट में वाटर का अमाउंट जो है वो क्या होता है, ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से जो लोअर पार्ट्स हैं वहाँ से वाटर जो है वो मूव करके एरियल पार्ट्स तक पहुँचता है, ओके। तो इस तरीके से देखें तो ट्रांसपिरेशन जो है वो मूवमेंट में हेल्प करता है वाटर की throughout the body of plant. And next function आपको ध्यान रखना है कि remove oxygen and takes in carbon dioxide at the time of photosynthesis. तो जब photosynthesis होती है तो उस दौरान सी ओ टू आप जैसे कि मोबाइल स्क्रीन पे देख सकते हैं कि carbon dioxide जो है एंटर कर रही है और oxygen जो है वो रिमूव हो रही है, okay, that means release into the atmosphere. तो these are the primary functions of stomata and, uh, you need to understand कि आप अगर जो बोर्ड में, uh, किसी भी कंसेप्ट, किसी भी टॉपिक को अच्छे से रिप्रेजेंट करते हैं तो आपके मार्क्स के चांसेस उतने ज़्यादा बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो आपको डायग्राम्स और अपने रिटर्न पे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है काम करने की, ओके। तो so I hope you will understand about the whole structure and function and regulation of closing and opening of stomata. And if you are new on my YouTube channel, and don't forget to subscribe and like, share and comment related to any topic, okay, in comment section. Thanks for watching.